हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel three little tutor में। आज 28 अप्रैल है और आज क्लास वन की सेकंड लिस्ट आने वाली है। तो सेकंड लिस्ट में किसको कितना चांस मिलेगा और किसको चांस नहीं मिलेगा, आप सेकंड लिस्ट कैसे देख पाएंगे, ये सब जानकारी मैं लेकर आया हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज आएगी सेकंड लिस्ट, सेकंड लिस्ट में कितना चांस है और जिनकी ज़्यादा वेटिंग है उनके लिए क्या है। तो सबसे पहले आज आएगी क्लास वन की सेकंड लिस्ट। आज 28 अप्रैल को KV क्लास लिस्ट आएगी। सेकंड लिस्ट ज़्यादातर KV में आती है, यानी वेटिंग वाले को चांस ज़्यादातर KV में मिलता है, लेकिन कुछ KV सेकंड लिस्ट ना निकालकर फ़ोन करके वेटिंग वाले को बुलाते हैं। तो बहुत सारे KV ऐसे हैं जो सेकंड लिस्ट को अपने वेबसाइट पे अपलोड नहीं करते हैं, लेकिन फ़ोन करके बुलाते हैं। जिसका नंबर आता है उसको फ़ोन ज़रूर करते हैं। जैसे आज ही एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था कि उसको फ़ोन आया था और KV वाले एडमिशन के लिए बुलाए हैं, वो एसटी कैटेगरी में वन waiting list में था। तो ऐसे आपके पास भी फ़ोन आ सकता है अगर आपका waiting list कम है तो। अगर लिस्ट ना आए तो क्या करें? अगर आपका वेटिंग नंबर कम है, यानी एक दो तीन चार पाँच इस टाइप का है और आपके KV में 28 अप्रैल को कोई लिस्ट नहीं आती है, तो आप 29 अप्रैल को अपने वेटिंग नंबर के साथ KV से संपर्क करें। वेटिंग नंबर के साथ इसलिए कि वहाँ जाकर आप वेटिंग नंबर अपना बताएंगे तो वो लोग चेक करके बता देंगे कि आपका नंबर आया है कि नहीं आया है। वैसे आप निश्चिंत रहें, KV वाले फ़ोन करके बुलाते हैं, जब आपका नंबर आएगा तो आपके पास फ़ोन ज़रूर आएगा, लिस्ट आए चाहे ना आए। सेकंड लिस्ट में कहाँ तक चांस मिल सकता है? तो बहुत सारे माता पिता कमेंट कर रहे हैं उनका नंबर भी वेटिंग ज़्यादा है कि उनको चांस मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो यहाँ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, जिनके नंबर ज़्यादा हैं उनको इस waiting list में चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सेकंड waiting list है, इसमें वेटिंग वन से बुलाएंगे और बहुत आगे तक नहीं बुला पाते, क्योंकि पूरी सीट तो खाली कहीं रह नहीं सकती और लगभग 80 परसेंट सीट तो भरी जाती है। मेरे अनुमान के अनुसार सेकंड लिस्ट में अधिकतम वेटिंग इस प्रकार हो सकती है। सर्विस कैटेगरी में अधिकतम 15 से 25 वेटिंग तक, rte में अधिकतम 8 से 10 वेटिंग तक, कास्ट कैटेगरी में भी कुछ चांस मिलेगा, लेकिन वेटिंग नंबर बताना मुश्किल है। ये मैं कई बार बता चुका हूँ कि कास्ट कैटेगरी में वेटिंग बताना इसलिए मुश्किल होता है कि अगर दो बच्चे भी बुलाए जाते हैं तो हो सकता है कि वो सातवीं waiting list हो या पाँचवीं waiting list के बच्चे हों, क्योंकि जो बाकी ऊपर के बच्चे हैं उनका admission पहले ही हो गया हो, तो इसलिए इसमें नंबर बताना मुश्किल होता है, लेकिन इसमें से भी बुलाए जाते हैं। जैसे अभी अभी मैंने बताया कि एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था, वो एसटी कैटेगरी में एक नंबर वेटिंग में था और उसे बुलाया गया है admission के लिए। जिनकी ज़्यादा वेटिंग है, ऐसे माता पिता जिनके बच्चों की वेटिंग ज़्यादा है उन्हें सेकंड लिस्ट में चांस नहीं मिलेगा, उन्हें थर्ड या फोर्थ लिस्ट में चांस मिल सकता है। थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ लिस्ट सभी KV में नहीं आती है, इसलिए ज़्यादा वेटिंग वाले सभी बच्चों का admission नहीं हो पाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो अच्छे KV हैं जहाँ पर category वन, category टू और rte के बच्चे उपलब्ध हैं, वहाँ फोर्थ और फिफ्थ लिस्ट नहीं आती, कहीं-कहीं थर्ड लिस्ट भी नहीं आती और संभव है कि एक आध दो स्कूल में सेकंड लिस्ट भी ना आए।
जब तक सीट खाली रहेगी वेटिंग नीचे आती रहेगी। ऐसा कुछ केवी में ही होता है। फिर भी जिनकी वेटिंग बहुत अधिक नहीं है अपने केवी के संपर्क में रहें। तो आपको कुछ करना नहीं है, केवल केवी के संपर्क में रहना है और बीच-बीच में जाकर पता करते रहना है। जिनकी वेटिंग ज़्यादा है, अपनी वेटिंग का सटीक अनुमान लगाने के लिए आप अपने केवी के पिछले वर्ष की वेटिंग लिस्ट भी देख सकते हैं। ये सबसे अच्छा तरीका है कि आप पिछले साल देखिए कि आपके केवी में कितनी वेटिंग गई थी। जिन केवी में पिछले वर्ष थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ लिस्ट आई थी उन केवी में इस वर्ष भी आने की संभावना है। तो जहाँ की जैसी पॉपुलेशन होती है उसके आधार पे ये लिस्ट आती है। मान लीजिए कहीं category 1 के लोग ज़्यादा हैं तो कहीं कास्ट category के लोग ज़्यादा हैं, तो उस हिसाब से ये लिस्ट भी बनती है, क्योंकि उसी हिसाब से आवेदन आते हैं और उसी हिसाब से लॉटरी लिस्ट बनती है। तो जिन केवी में पिछले वर्ष लिस्ट ज़्यादा आई थी इस बार भी लिस्ट ज़्यादा आने की संभावना है। यहाँ मैं एक बात जोड़ देना चाहता हूँ कि जैसे कुछ ही केवी हैं जिसमें फिफ्थ लिस्ट और सिक्स्थ लिस्ट या सेवन्थ लिस्ट तक आती है, उसी तरीके से कुछ ऐसे भी केवी हैं जिसमें केवल फर्स्ट लिस्ट या सेकंड लिस्ट तक ही आती है, उसके आगे लिस्ट नहीं आती है। तो ऐसे केवीओ की संख्या कम है जिसमें या तो थर्ड लिस्ट नहीं आती है या जिसमें सेवन्थ लिस्ट तक आती है, तो ये बहुत कम है। और इसमें आपके लक के ऊपर भी है कि आपके केवी में कितनी लिस्ट आएगी, क्योंकि जितना ज़्यादा लिस्ट आएगी वेटिंग लिस्ट उतना नीचे जाएगा और वेटिंग लिस्ट वाले को उतना ज़्यादा मौका मिलेगा। अगर कहीं फर्स्ट लिस्ट में ही कोटा पूरा हो जाता है, सारी सीटें भर जाती हैं, तो सेकंड लिस्ट नहीं आएगी। सेकंड लिस्ट में भर जाता है तो थर्ड लिस्ट नहीं आएगी, थर्ड लिस्ट में भर जाता है तो फोर्थ लिस्ट नहीं आएगी। तो जिन केवी में जितनी ज़्यादा लिस्ट आएगी आपके बच्चों का चांस भी उतना ज़्यादा ही रहेगा। तो ये जानकारी आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.